जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के अपने चैनल Target Selection में। साथियों, आज की इस वीडियो में UP Police Constable के ऑफिशियल सिलेबस के अकॉर्डिंग चारों सब्जेक्ट के साथियों इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लोग देखेंगे। सबसे पहले साथियों, जैसे एग्जाम में आपके पूछे जाते हैं हिंदी के क्वेश्चंस, वैसे हिंदी के क्वेश्चंस होंगे, उसके बाद सामान्य ज्ञान के क्वेश्चंस होंगे और करंट अफेयर के भी क्वेश्चंस होंगे, और उसके अलावा साथियों रीजनिंग के क्वेश्चंस होंगे, मैथ के क्वेश्चंस होंगे। तो आज की इस वीडियो के माध्यम से साथियों चारों विषयों का एक तरीके से निचोड़ हम लोग यहां पर देखेंगे। तो अगर आप वाकई में चाहते हैं साथियों यूपी पुलिस री एग्जाम के एग्जाम को क्रैक करना, तो इस पूरी वीडियो के हर एक क्वेश्चन को साथियों अपने मनोमस्तिष्क में स्टोर कर लीजिएगा, और इन प्रश्नों के साथियों आपके मनोमस्तिष्क में स्टोर करने की जिम्मेदारी मेरी है। बस आप क्लास को साथियों वॉच करते रहिए और अपना टेस्ट एक तरीके से देते रहिए। तो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है, बताइए। देखिए, नाक के साथ कैसी का इस्तेमाल होता है और जिनके साथ कैसी का इस्तेमाल होता है वो आपके स्त्रीलिंग होते हैं। सड़क कैसी है, किताब कैसी है, लेकिन दही की अगर बात करें तो दही कैसा है, तो दही आपका कैसा शब्द हो जाएगा, एक पुल्लिंग शब्द हो जाएगा। तो जिनका भी आंसर यहां पर ए है तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए साथियों, एग्जाम में एक शब्द आपको दिया जाता है कि प्रत्येक, और पूछा जाता है कि इस प्रत्येक शब्द में अगर बात करें ये कैसा शब्द है साथियों, एक वचन है, बहुवचन है, दोनों है। तो प्रत्येक शब्द की अगर बात करें तो ये साथियों एक वचन है, आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। सीता पानी पीती है, इस वाक्य में वाच्य आपसे साथियों पूछा जा रहा है, बताइए इसमें कौन सा वाच्य है, बताइए, कर्तृवाच्य है, भाववाच्य है या कर्मवाच्य है, बताइए। चलिए देखिए, अगर किसी भी वाक्य में यहां पर आपको क्या कर्ता के बाद आपको ने देखने को मिल जाए तो वो तो कर्तृवाच्य होगा, या किसी वाक्य में अगर आपको ने नहीं देखने को मिल रहा है साथियों तो वो एक तरीके से क्या हो जाएगा, वो एक तरीके से साथियों कर्मवाच्य हो जाएगा। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। मैं अपना सिर खुजाता हूं, इस वाक्य में साथियों अगर बात करें तो इस वाक्य में आपको बताना है अकर्मक क्रिया है या सकर्मक क्रिया है। खुजाता हूं, क्या खुजाता हूं, सिर खुजाता हूं, तो जवाब जब आ जाए तो वहां पर साथियों सकर्मक क्रिया हो जाता है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। चलिए उसके बाद देखिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि निम्नलिखित में से व्यंजन ता वर्ग का नहीं है, बताइए। तो ता वर्ग की अगर बात करें, देखिए ता वर्ग में ना भी आता है, दा भी आता है और धा भी आता है, लेकिन मां नहीं आता है। मां नहीं आता है तो यही आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, भगवत गीता में संधि आपसे साथियों पूछी जा रही, क्या विसर्ग संधि है तो नहीं, स्वर संधि है तो नहीं साथियों, यहाँ पर व्यंजन संधि है। आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए साथियों, वहां वर्षा हुई होगी, इस वाक्य में कौन सा काल प्रकट होता है, बताइए। देखिए वर्षा एक तरीके से यहाँ पर अगर बात करें तो यहाँ पर कोई कंफर्म नहीं है कि वहां पर वर्षा हुई ही हुई होगी, यहाँ पर ऐसी संभावना जताई जा रही है कि वहां पर वर्षा हुई होगी, तो संभावना जताई जा रही है, तो यहाँ पर साथियों एक ऐसा काल हो जाएगा, संभव काल हो जाएगा एक तरीके से। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। मेरा कुत्ता काला है, इस वाक्य में काला शब्द आपको बताना है क्या है, सर्वनाम है, संज्ञा है, विशेषण है या क्रिया है, बताइए। देखिए यहां पर अगर बात करते हैं साथियों, क्या।
कि काला क्या है। काला एक तरीके से कुत्ते के बारे में बताया जा रहा है, काला है, कुत्ता कैसा है, काला है, तो ये तो एक तरीके से विशेषण हुआ साथियों। क्या हुआ? विशेषण हुआ। और पूछा जाता है, यहाँ पर पूछा जाता है कि कुत्ता क्या है, तो कुत्ता एक विशेष है और कुत्ते के बारे में जिस शब्द ने बताया है वो आपका विशेषण हो जाएगा, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि निम्नलिखित में से तद्भव शब्द साथियों बताइए, इसमें से कौन सा है बताइए। देखिए जिन शब्दों का इस्तेमाल हम अपने रोजमर्रा के जीवन में करते हैं वो आपके तद्भव शब्द होते हैं, और जिनका इस्तेमाल हम बिल्कुल ना के बराबर करते हैं वो आपके तत्सम शब्द होते हैं। तो मुझे ये बताइए कि आप भ्रमर आप बोलते हो नहीं बोलते होगे, अग्नि भी नहीं बोलते होगे, मस्तक भी नहीं बोलते होगे, आप अपने रोजमर्रा के जीवन में इस्तेमाल करते होगे इस मछली शब्द का आप बोलते रहते होगे अक्सर, तो ये आपका तद्भव शब्द हो जाएगा और बाकी सारे साथियों तत्सम शब्द हो जाएंगे। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। यहां पर अगर बात करें भग्गू सेठ तो बहुत ही दुष्चरित्र है। यहां पर एक शब्द है साथियों दुष्चरित्र, आपको बताना है दुष्चरित्र सही कैसे लिखा जाता है, जैसे ए में है, जैसे बी में है, जैसे सी में है, जैसे डी में है, बताइए। तो दुष्चरित्र की अगर साथियों बात करते हैं, देखिए यहां पर, यहां पर तो बिल्कुल आपको सेम लग रहा है, यहां पर अलग है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। तो अगर बात करें साथियों किस प्रकार से लिखा जाता है, कुछ साथियों इस प्रकार से दुष्चरित्र लिखा जाता है, जैसे मैंने यहाँ पर साथियों लिखा है, सही प्रकार से टाइप नहीं हो पाया है, कोई दिक्कत नहीं। तो दुष्चरित्र जैसे सही तरीके से लिखा जाता है वो मैंने आपको बता दिया है। उसके बाद देखिए साथियों उस कवित्री की कविताएं बहुत पसंद की गई, तो यहाँ पर जो कवित्री लिखा हुआ है ना ये गलत लिखा है, तो आपको बताना है सही कौन से ऑप्शन में है, ए वाले में है, बी वाले में, सी वाले में, डी वाले में। तो साथियों यहां तक अगर आप पहुंच चुके हो, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत साथियों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए और इस वीडियो को साथियों अपने मित्रों तक भी जरूर पहुंचा दीजिए ताकि इसका लाभ साथियों सभी लोगों तक बहुत आराम से पहुंच जाए। और जो साथियों पेड कंटेंट है वो मैं आपको बिल्कुल निःशुल्क एक तरीके से दे रहा हूं। ये daily UP police constable re exam के लिए आपकी क्लास होती है, पूरा मॉडल पेपर कराता हूं एक वीडियो के माध्यम से। तो साथियों ये वीडियो आप लोग डेली देखा करिए और मैं तो कहूंगा साथियों कि डेली अगर आप देखेंगे तो हर सब्जेक्ट में, चारों सब्जेक्ट में आप साथियों निपुण हो जाओगे, आप साथियों एक्सपर्ट हो जाओगे और फिर एग्जाम में आपको कोई हराने वाला पैदा नहीं हुआ होगा, कोई आपको हरा नहीं सकता। देखिए कवित्री कैसे लिखा जाता है, जैसे आपको ऑप्शन नंबर डी में है ऐसे लिखा जाता है कवित्री। उसके बाद देखिए प्रधानमंत्री के भाषण की श्रुति लिपि उसी उसने उसी समय उसने उसी समय ले ली। तो यहाँ पर साथियों क्या श्रुति लिपि आपको सही लग रहा है? तो मुझे तो नहीं लग रहा है। तो आपको ये बताना है कि कैसे लिखा जाए। देखिए श्रुत लिपि होता है, श्रुति लिपि नहीं होता है। श्रुत लिपि कहां पर लिखा हुआ है? ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है, तो ये आपका बिल्कुल शुद्ध शब्द हो जाएगा। अब उसके बाद देखिए एक शब्द यहां पर दे रखा है कि मनोयोग, इसका संधि विच्छेद आपसे पूछा जा रहा है, बताइए। तो मनाधन योग होता है क्या? मनोयोग का जो संधि विच्छेद होगा वो जो ऑप्शन नंबर बी में है ये साथियों होगा, राइट आंसर आपका जाएगा बी के साथ। उसी प्रकार साथियों रूपांतरण का संधि विच्छेद की अगर बात करें तो क्या हो जाएगा?
रूप अंतरण हो जाएगा या रूप अंतरण हो जाएगा या रूपा अंतरण हो जाएगा या रूपा अंतरण हो जाएगा। तो मैं कहूंगा साथियों रूप धन अंतरण हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर ए में है। और जिनका भी आंसर यहां पर ऑप्शन नंबर ए है तो बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। उसके बाद देखिए दुराशा यहां पर शब्द आया हुआ है और दुराशा की संधि विच्छेद आपसे पूछी जा रही है, तो दो धन आशा हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है, ये इसकी बिल्कुल सही साथियों संधि विच्छेद हो जाएगी। उसके बाद देखिए दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प स्मरण का विलोम है बताइए। तो स्मरण का विलोम क्या होता है साथियों? विस्मरण होता है। क्या स्मरण का विलोम पूछे तो विस्मरण बता देना और विस्मरण का विलोम पूछे तो स्मरण बता देना। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन है कि दिए गए विकल्पों में से शुद्ध वाक्य आपको छांटना है, बताइए। चलिए इसमें से चार ऑप्शन है साथियों, चार विकल्प, चार वाक्य एक तरीके से सही वाक्य आपको बताने। देखिए मेरे जूतों तुमसे अच्छे नहीं, मेरे जूते तुमसे अच्छे, ये होना चाहिए था। वह शायद आज से आएगा, गलत है। गांधी जी ईश्वर के पक्के भक्त थे, या चाकू से बच्चों को काट कर, देखिए बच्चों को काट कर थोड़ी ना फलों को काटा जाएगा। तो कुल मिला के जो सही वाक्य है, जो शुद्ध वाक्य है, वो ऑप्शन नंबर सी वाला शुद्ध वाक्य है और यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। थोता चना बाजे घना मुहावरे के अर्थ का चयन कीजिए साथियों, बताइए इसका मतलब क्या होता है। दिखावा बहुत करना परंतु सार न होना, चने को बजाना या चने रूपी खिलौने से खेलना या बहुत आवाज करना। तो मैं कहूंगा साथियों दिखावा तो बहुत करना लेकिन सार कुछ ना होना, असलियत कुछ ना होना उसकी, तो तोता चना बाजे गाना इस मुहावरे का अर्थ हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। आ, व्यस्त का साथियों विलोम अब आपसे यहां पर पूछा जा रहा है, बताइए। देखिए यहां पर अगर बात करें साथियों सिर्फ एक घंटे में इन चारों विषयों का मैं आपको निचोड़ दूंगा साथियों, ठीक है। वैसे अगर बात करें अदर वीडियोस की अगर बात करें तो मैं ज्यादा उनके बारे में नहीं कहना चाहता, लेकिन एक एक हिंदी की क्लास एक घंटे की, रीजनिंग की क्लास एक घंटे की, जीएस की क्लास एक घंटे की, लेकिन यहाँ पर साथियों छोटे-छोटे एक तरीके से सभी सब्जेक्ट की आपको एक घंटे में पूरी क्लास दी जाती है और चारों विषयों का आपका निचोड़ हो जाता है, एक तरीके से निचोड़ का रिवीजन हो जाता है। तो ये बहुत शानदार तरीके से मैं आपको पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए व्यस्त के विलोम की अगर बात करें ना तो छोटा आ लग जाएगा, यानी कि व्यस्त का विलोम क्या हो जाएगा, अव्यस्त हो जाएगा। निर्धन शब्द में कौन सा उपसर्ग है बताइए। देखिए बिल्कुल मैं मैथ के और रीजनिंग के पूरे पूरे क्वेश्चंस नहीं करा पाता हूं, लेकिन जैसे आपके एग्जाम में जितने क्वेश्चंस आएंगे हिंदी के, जितने जीएस के आएंगे उतने उतने तो कराता हूं। उसके अलावा थोड़े बहुत साथियों मैथ के अच्छे अच्छे क्वेश्चंस ले लेता हूं जो आपकी संभावना बनती है आने के, और जो रीजनिंग की संभावनाएं क्वेश्चंस पूछे जाने की वो साथियों ले लेता हूं। निर्धन शब्द में साथियों उपसर्ग क्या होगा, तो यहां पर अगर बात करें साथियों निधन धन हो जाएगा इसका संधि विच्छेद, और नहीं क्या हो जाएगा साथियों उपसर्ग हो जाएगा, इसलिए आंसर आपका जाएगा ए के साथ। गौरव गाथा इन दोनों शब्दों के बीच में लगा चिन्ह है, यानी कि इन दोनों के बीच में जो चिन्ह लगा है ना वो एक तरीके से साथियों ये इस टाइप से लगा है, यानी कि इसको क्या कहा जाता है, योजक चिन्ह कहा जाता है। और योजक चिन्ह कहां पर है, ऑप्शन नंबर सी में है। जिसके साथियों आज धन कल होता है ना, आज और कल के बीच में लगा होता है, तो वो साथियों योजक चिन्ह होता है। यहां पर टाइप नहीं हो पाया, एक तरीके से टाइप से टाइप नहीं हो पाया, तो कुल मिला के आपका आंसर जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। चलिए भारतीय शब्द लिखा हुआ इसका बहुवचन आपसे पूछा जा रहा है साथियों, तो भारतीय का बहुवचन जो होगा वो क्या हो जाएगा साथियों? भारतीयों हो जाएगा। क्या भारतीय शब्द का बहुवचन अगर आपने चयन किया है ऑप्शन नंबर ए तो बिल्कुल सही हो जाता है। विद्वान शब्द का स्त्रीलिंग बताइए साथियों क्या होगा। देखिए विद्वान का स्त्रीलिंग अगर आपसे पूछा जाए तो विदुषी आपको बताना है, और विदुषी का इस पुल्लिंग आपसे पूछा जाए तो विद्वान आपको बताना है। ये दोनों पॉइंट आप लोग ध्यान रखेंगे। रौद्र रस का स्थायी भाव साथियों क्या होता है बताइए। तो रौद्र रस का स्थायी भाव आप लोग ध्यान रखेंगे क्या होता है, क्रोध होता है। राइट आंसर आपका अगर है ऑप्शन नंबर ए तो बिल्कुल करेक्ट है। बुद्धिहीन शब्द व्याकरण की दृष्टि से किस संवर्ग में आता है साथियों बताइए। तो किस संवर्ग में आता है? देखिए बुद्धिहीन आदमी हम लोग कह सकते हैं, यानी कि ये आदमी की विशेषता बता सकता है ये शब्द, और जो भी साथियों किसी चीज की विशेषता बताते हैं वो आपके विशेषण कहलाए जाते हैं। तो राइट आंसर अगर आपका ऑप्शन नंबर सी है तो बिल्कुल करेक्ट है। छत से गिरी ईंट, छत से ईंट गिरी वाक्य में कौन सा कारक है बताइए। क्या छत से ईंट गिरी, देखिए छत से ईंट यहाँ पर अलग हो रही है और यहाँ पर से आ रहा है, और अगर अलगाव हो और से आए वहां पर तो वहां पर साथियों कौन सा कारक होता है आप लोग ध्यान रखेंगे, अपादान कारक वहां पर होता है। उसके बाद देखिए बुरा भला शब्द में कौन सा समास है बताइए। तो अभी मैंने आपको बताया था ना वहां पर गलती से योजक चिन्ह साथियों टाइप नहीं हो पाया था, तो यहाँ पर एक तरीके से योजक चिन्ह है, और कभी भी आप देखना साथियों बीच में योजक चिन्ह हो और ये जो दो शब्द लिखे हो ये एक तरीके से एक दूसरे के अपोजिट हो, तो वहां पर साथियों हमेशा द्वंद्व समास होगा, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। अब उसके बाद देखिए कि चूरन का तत्सम साथियों क्या होगा बताइए। देखिए चूरन की अगर बात करें ना तो चूरन का तत्सम क्या होगा साथियों, चूर्ण हो जाएगा। क्या हो जाएगा? चूर्ण हो जाएगा। आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए तद्भव शब्द का चयन कीजिए और बताइए क्या सही आपका जवाब हो सकता है। चलिए तो यहाँ पर तद्भव शब्द की अगर बात करें ना तो निडर यहाँ पर जो शब्द होगा वो साथियों तद्भव शब्द हो जाएगा। आंसर आपका बी के साथ। वर्ण में एक प्रत्यय लगाने पर बनने वाला शब्द कौन सा, यानी कि इन चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन ऐसा है जिसमें प्रत्यय लगा हुआ एक, तो साथियों देखिए यहाँ पर नहीं लगा हुआ है, यहाँ पर नहीं लगा हुआ है, कौन सा इसमें लगा है या इसमें लगा है। तो मैं कहूंगा साथियों कि शब्द शुद्ध भी तो होना चाहिए। कुल मिला के वार्णिक आपका साथियों बिल्कुल सही शब्द हो जाएगा और इसमें ही साथियों क्या एक प्रत्यय के रूप में लगा हुआ है। उसके बाद देखिए निम्नलिखित किस शब्द में उपसर्ग नहीं है बताइए। तो किस शब्द अगर बात करें किस शब्द में उपसर्ग नहीं है आपसे पूछा जा रहा है। देखिए अपवाद में साथियों है, यहां पर भी है और यहां पर भी है, लेकिन ओढ़ना शब्द में उपसर्ग नहीं है। क्यों? क्योंकि इसकी संधि विच्छेद नहीं हो सकती साथियों, यह रूढ़ शब्द है एक तरीके से। पौधन अन को संधि युक्त करने पर साथियों क्या बनेगा, यानी कि कौन सा शब्द बनेगा बताइए। तो पावन की जब हम संधि विच्छेद करते हैं तो बनेगा साथियों पौधन अन, इसलिए राइट आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा उच्छ्वास का संधि विच्छेद है साथियों बताइए। तो उत्धन श्वास होता है, और उत्धन श्वास कहां पर लिखा हुआ है साथियों, यहां पर नहीं, यहां पर भी नहीं। कुल मिला के साथियों जो ऑप्शन नंबर डी में जैसा लिखा हुआ है ये आपका उच्छ्वास का साथियों उत्श्वास एक तरीके से संधि विच्छेद हो जाएगा। उसके बाद देखिए कि आक्रोश शब्द का सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ क्या है, यानी कि आक्रोश का मतलब क्या होता है बताइए।
दुख से चीखना या कर्कश स्वर में की जाने वाली भर्त्सना या विरोध करना या निंदा करना। तो मैं कहूँगा साथियों कि आक्रोश शब्द का मतलब होता है कर्कश स्वर में की जाने वाली भर्त्सना। आंसर आपका जाएगा बी के साथ। रुपए डॉट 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 है, यानी कि रुपए साथियों बोलते हैं, आपको बताना है खाली जगह में कौन सा शब्द आएगा, या रुपए बजते हैं या रुपए खनकते हैं साथियों, या रुपए आवाज करते हैं। तो मैं कहूँगा रुपए खनकते हैं। रुपए क्या करते हैं? रुपए साथियों खनकते हैं। तो जो ऑप्शन नंबर सी वाला शब्द है साथियों वो इस खाली जगह को बिल्कुल सही तरीके से पूरा करेगा। निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से शब्द शुद्ध रूप कौन सा है बताइए, यानी कि इन चार ऑप्शन में से जो चार शब्द लिखे हुए हैं वंदना कैसे लिखा जाता है। तो जैसे साथियों ऑप्शन नंबर डी में लिखा हुआ है वंदना, बिल्कुल इस प्रकार से लिखा जाता है। तो कौन सी वर्तनी बिल्कुल सही है? ऑप्शन नंबर डी वाली वर्तनी बिल्कुल सही है। मैं खाना खा चुका तब वह आया, ये वाक्य कैसा है? सरल वाक्य है, संयुक्त वाक्य है, मिश्र वाक्य है या संक्षिप्त वाक्य है? बताइए। देखिए अगर किसी भी वाक्य में साथियों आपको तथा बीच में, ठीक है ना, यहां कहीं बीच में तथा, किंतु, परंतु, एवं, अथवा, या, या तब, ऐसे शब्द आपको देखने को मिले तो वो आपका कैसा वाक्य होगा? संयुक्त वाक्य होगा। लेकिन अगर किसी वाक्य में साथियों आपको बीच में क्योंकि देखने को मिले या के देखने को मिले तो वो आपका मिश्र वाक्य होगा। लेकिन ऐसे कोई शब्द नहीं है किसी वाक्य में तो वो वाक्य आपका साथियों सरल वाक्य होगा। तो कुल मिला के साथियों तथा, किंतु, परंतु या जब देखने को मिले तो वो आपका साथियों संयुक्त वाक्य कहलाया जाता है। आंसर आपका जाएगा बी के साथ। अब उसके बाद देखिए साथियों, प्रधानमंत्री जनधन योजना, इसकी शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? तो इसकी शुरुआत किसने की थी? नरेंद्र मोदी ने इसकी शुरुआत की थी। आंसर आपका ए के साथ जाएगा। सावित्री नदी कहां पर स्थित है, किस राज्य में है सावित्री नदी? तो अगर पूछा जाए सावित्री नदी कहां पर है तो महाराष्ट्र में साथियों सावित्री नदी है, यह पॉइंट भी आपको मालूम होना चाहिए। उसके बाद देखिए भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी कौन सी है बताइए। देखिए भारत की सबसे लंबी नदी जो है वो तो गंगा नदी है जिसकी लंबाई 2525 किलोमीटर है, लेकिन जो दूसरी सबसे लंबी नदी है गोदावरी नदी है और इसकी लंबाई कितनी है साथियों? 1465 किलोमीटर इसकी लंबाई है। तो ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। पाकिस्तान की राजधानी साथियों इसका नाम क्या है? तो पाकिस्तान की राजधानी का नाम है इस्लामाबाद। क्या नाम है? इस्लामाबाद है साथियों पाकिस्तान की राजधानी का नाम। उसके बाद देखिए माले किस देश की राजधानी का नाम है? तो आप लोग यहां पर ध्यान रखेंगे साथियों, माले किस देश की राजधानी का नाम है आपसे पूछा जा रहा है। तो आप लोग ध्यान रखेंगे साथियों मालदीव आपके इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, यानी कि माले किस देश की राजधानी है तो मालदीव देश की राजधानी है। अगर बात करते हैं साथियों कि मॉरिशस की राजधानी क्या है तो पोर्ट लुइस है, और लक्षद्वीप की राजधानी क्या है तो कवरत्ती है, और मलेशिया की राजधानी क्या है साथियों तो कुआलालंपुर है। ये भी आप लोग कहीं ना कहीं याद रखेंगे। चलिए उसके बाद देखिए साथियों कि कब पहली बार किसी भारतीय मुख्यमंत्री ने स्वतंत्रता दिवस पर राष्ट्रीय ध्वज को फहराया था। तो कब की बात चल रही है साथियों? 15 अगस्त 1974 की बात चल रही है, आप लोग ध्यान रखेंगे, राइट आंसर आपका सी के साथ जाएगा। कौन भारत में आर्थिक सर्वेक्षण का प्रकाशन करता है? तो साथियों कौन करते हैं, किसके द्वारा किया जाता है, किस मंत्रालय के द्वारा किया जाता है? तो मैं कहूंगा वित्त मंत्रालय के द्वारा ही भारत में आर्थिक सर्वेक्षण का प्रकाशन किया जाता है। उसके बाद देखिए संवैधानिक उपचार का अधिकार संविधान का हृदय और आत्मा है, बिल्कुल सही बात है। ये ये कथन किसका है, ये बात किसने कही थी, आपसे पूछी जा रही है साथियों, बताइए। तो ये कथन किसका है साथियों? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का ये कथन है कि संवैधानिक उपचार का अधिकार संविधान का हृदय और आत्मा है। तो आंसर जिनका भी यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी है तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए भारत के जो मुख्य चुनाव आयुक्त होते हैं इनका कार्यकाल आपसे पूछा जा रहा है साथियों, क्या पांच वर्ष का होता है? तो मैं कहूंगा नहीं, छह वर्ष का होता है तो बिल्कुल, लेकिन सत्तर वर्ष की आयु तक रिटायरमेंट नहीं पाते हैं, ये भी गलत हो जाएगा। छह वर्ष की अवधि बिल्कुल सही, पैंसठ वर्ष की आयु तक बिल्कुल सही, जो भी पहले हो बिल्कुल सही, यानी कि या तो छह वर्ष का अपना कार्यकाल पूरा कर ले या पैंसठ वर्ष की अपनी आयु पूरी कर ले तो तब साथियों वो रिटायर हो जाते हैं। ये आप लोग ध्यान रखेंगे, आंसर आपका सी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि सीईसी की फुल फॉर्म क्या है साथियों बताइए। तो सीईसी की फुल फॉर्म क्या है? चीफ इलेक्शन कमिश्नर सीईसी की फुल फॉर्म है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे, आपके एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद के तहत राष्ट्रीय ध्वज फहराने का अधिकार है बताइए। तो आप लोग ध्यान रखेंगे जो अनुच्छेद 19 का एक है ना, अनुच्छेद 19 का एक, इस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रीय ध्वज को फहराने का अधिकार है। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। चलिए भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 112 के तहत वार्षिक वित्तीय विवरण को क्या कहा जाता है? सार्वजनिक खाता, सामयिक खाता या बजट या राजस्व खाता। तो क्या कहा जाता है साथियों? बजट कहा जाता है। यानी कि जो वार्षिक वित्तीय विवरण होता है साथियों, जिसका जिक्र अनुच्छेद 112 में, इसको बजट कहा जाता है। खाली जगह में आपका बजट शब्द बिल्कुल सही तरीके से आ जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित है बताइए। देखिए उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित कौन सा अनुच्छेद है? तो मैं कहूंगा अनुच्छेद छियासठ है। अनुच्छेद छियासठ में साथियों उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित बात कही गई है। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। उसके बाद देखिए भारत के संविधान में जो भाईचारे की भावना है ना, ये किस देश से साथियों ली गई? देखिए आपने देखा होगा अलग-अलग जिसके मौलिक अधिकार है या संविधान की प्रस्तावना ये अलग-अलग देशों के संविधान से ली गई है। उसी प्रकार जो भाईचारे की भावना है साथियों ये कहाँ से ली गई है, कौन से संविधान से ली गई है? तो आप लोग यहाँ पर ध्यान रखेंगे साथियों फ्रांस के संविधान से ली गई है। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में लिखा है कि भारत अर्थात इंडिया राज्यों का संघ है। तो ये बात तो साथियों अनुच्छेद एक में लिखी है। क्या बात लिखी है कि भारत या कह लो इंडिया, ये राज्यों का संघ है, ये अनुच्छेद एक में लिखी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और अनुच्छेद एक के बारे में आपको मालूम भी होना चाहिए। आंसर आपका जाएगा डी के साथ। उसके बाद देखिए, भारतीय संविधान में शामिल विधि शासन की संकल्पना किस विदेशी संविधान से ली गई है बताइए। तो किस देश के संविधान से ली गई है साथियों? यूके के संविधान से ली गई है, ये आपको मालूम होना चाहिए। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। उसके बाद देखिए, भारत में प्रथम स्थलाकृतिक सर्वेक्षण किसने शुरू किया था बताइए। तो किसने शुरू किया था साथियों? मेजर जेम्स रेनेल ने शुरू किया था भारत में पहला स्थलाकृतिक सर्वेक्षण। तो आंसर यहां पर जिनका भी ऑप्शन नंबर बी है तो बिल्कुल करेक्ट है। भारत और चीन के बीच जो युद्ध हुआ था ये साथियों कब हुआ था बताइए। तो भारत और चीन के बीच जो युद्ध हुआ था वो 1962 में हुआ था, ये आपको मालूम होगा साथियों। आपका आंसर यहां पर आ चुका है ऑप्शन नंबर ए, जिनका भी आंसर है बिल्कुल करेक्ट है। चलिए उसके बाद देखिए, लाल कुर्ती या रेड शर्ट्स की अगर बात करें, ये आंदोलन था, ये किसने चलाया गया था साथियों, किसके द्वारा चलाया गया था? तो खान अब्दुल गफ्फार खान के द्वारा चलाया गया था। अगर बताऊं तो खान अब्दुल गफ्फार खान को साथियों सीमांत गांधी कहा जाता है। कभी-कभी आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि इनमें से किसे सीमांत गांधी कहा जाता है, तो खान अब्दुल गफ्फार खान को सीमांत गांधी कहा जाता है और इन्होंने ही लाल कुर्ती नाम का यह आंदोलन चलाया था। उसके बाद देखिए, इंडियन लीग की स्थापना 1875 में हुई थी, बिल्कुल सही। कलकत्ता में हुई थी, बिल्कुल सही, लेकिन किसके द्वारा हुई थी साथियों, ये आपसे कुल मिलाकर यहां पर पूछा जा रहा है। तो शिशिर कुमार घोष के द्वारा हुई थी इंडियन लीग की स्थापना, जो कि 1875 में और साथियों कोलकाता में हुई थी। उसके बाद अगर बात करें कि उस व्यक्ति का नाम आपसे यहां पर पूछा जा रहा है जिसे 1815 में भारत का पहला सर्वेयर जनरल नियुक्त किया गया था, तो इनका नाम था कॉलिन मैकेंजी और इनको ही साथियों 1815 में भारत का पहला सर्वेयर जनरल नियुक्त किया गया था, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए, ब्रिटिश भारत के किस वायसराय ने भारतीय सांख्यिकी सर्वेक्षण कराया था बताइए। तो किसने कराया था साथियों? लॉर्ड मेयो ने कराया था, लॉर्ड मेयो ने कराया था, भारतीय सांख्यिकीय सर्वेक्षण कराया था, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। अगले नंबर का प्रश्न है कि भारत के प्रथम वायसराय साथियों कौन थे? तो पहले वायसराय कौन थे? लॉर्ड कैनिंग का नाम आपको मालूम होना चाहिए। क्यों? क्योंकि लॉर्ड कैनिंग ही साथियों भारत के पहले वायसराय थे, आपको मालूम होना चाहिए। उसके बाद देखिए, अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि general governor general Lord Dalhousie की अगर बात करें तो इन्होंने किस साम्राज्य को चेरी नाम दिया था बताइए। तो इन्होंने तो साथियों जो अवध साम्राज्य था ना, अवध साम्राज्य को कहा था चेरी, इसलिए सही जवाब आपका जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। जलियांवाला बाग जो हत्याकांड हुआ था, जो नरसंहार हुआ था साथियों, ये कब हुआ था, इसकी डेट आपसे पूछी जा रही है। तो 1919 में हुआ था, ये आप सभी लोग जानते हैं, लेकिन 13 अप्रैल भी आपको साथियों मालूम होना चाहिए। तो कुल मिला के 13 अप्रैल 1919 को साथियों क्या हुआ था, जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, ये आप लोग साथियों ध्यान रखेंगे। चलिए उसके बाद देखिए, जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में गांधी जी ने किस सम्मान को लौटाया था? यानी कि गांधी जी को साथियों कैसर हिंद की उपाधि दी गई थी पहले, लेकिन जब जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ तो इसके विरोध में महात्मा गांधी जी ने कैसर हिंद की जो उप-, उपाधि इनको दी गई थी साथियों, सम्मान जो दिया गया था वो इन्होंने लौटा दिया था। उसके बाद देखिए असहयोग और खिलाफत आंदोलन कब शुरू हुए थे बताइए। तो ये तो 1920 में यानी कि 1920 में साथियों असहयोग आंदोलन और खिलाफत आंदोलन शुरू हुए थे। आंसर आपका जाएगा सी के साथ। भारत में खिलाफत आंदोलन के बारे में क्या सही है बताइए। देखिए यहां पर अगर बात करें कि ये पाकिस्तान की मांग का एक आंदोलन था खिलाफत आंदोलन, तो नहीं। ये भारत में मुगल शाही परिवार को पुनः बहाल करने के लिए आंदोलन था, तो नहीं। ये तुर्की के स-, सुल्तानों के समर्थन में आंदोलन था, बिल्कुल सही साथियों। ये जो खिलाफत आंदोलन शुरू किया गया था ना, ये तुर्की के सुल्तानों के समर्थन में साथियों एक आंदोलन था, इसलिए राइट आंसर आपको ध्यान रखना है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है कि भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने दिल्ली केंद्रीय विधानसभा में जो स्मोक बम फेंके थे वे किसका विरोध कर रहे थे? तो वो साथियों किसका विरोध कर रहे थे? Trade dispute bill and public safety bill का विरोध कर रहे थे। आंसर आपका जो जाएगा वो सी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन का गठन कब किया गया था साथियों बताइए। तो 1924, 1924 में ही साथियों हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन का गठन किया गया था। उसके बाद देखिए युवा बंगाल आंदोलन किसने शुरू किया था बताइए। तो युवा बंगाल आंदोलन की अगर बात करें तो हेनरी विवियन डेरोजियो के द्वारा ही शुरू किया गया था युवा बंगाल आंदोलन, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। निम्नलिखित में से किसकी रचना कालिदास द्वारा की गई, यानी कि कौन सी रचना कालिदास द्वारा की गई है? तो कुमार संभवम की अगर बात करें तो ये रचना तो कालिदास की है। राइट आंसर आपका ए के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए कि विंध्या शक्ति, इसकी अगर बात करें तो ये किस वंश के संस्थापक थे? देखिए एक वंश था जिसका नाम था वाकाटक। क्या वाकाटक इस वंश का नाम था? और इस, इस वाकाटक वंश के संस्थापक कौन थे साथियों? विंध्या शक्ति थे। इनका नाम और इनके वंश का नाम आपको मालूम होना चाहिए। उसके बाद देखिए साथियों अब कुछ करंट अफेयर के लगभग पांच क्वेश्चंस आप लोग देख लेंगे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के, जो एग्जाम में आपसे डायरेक्ट साथियों पूछे जाएंगे कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं साथियों बताइए। तो आशीष कुमार चौहान का नाम आपको मालूम होना चाहिए क्योंकि यही नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के मैनेजिंग डायरेक्टर और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बन चुके हैं। तेल एवं प्राकृतिक गैस निगम यानी कि ओएनजीसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो कौन बने हैं साथियों? अरुण कुमार सिंह बने हैं। इनका भी नाम आपको मालूम होना चाहिए, ये भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। उसके बाद देखिए साथियों नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन की अगर बात करें कि वर्तमान समय में लोकसभा के अध्यक्ष कौन है बताइए। तो वर्तमान समय में लोकसभा के अध्यक्ष कौन है? ओम बिरला है। कौन है साथियों? ओम बिरला है। आंसर आपका डी के साथ। राष्ट्रीय आपदा मोचन बल यानी कि एनडीआरएफ के नए महानिदेशक कौन है? तो इसके महानिदेशक साथियों कौन है बताने की कोशिश करेंगे आप सभी लोग, बताइए। तो अतुल करवाल का नाम आपको यहां पर मालूम होना चाहिए क्योंकि राष्ट्रीय आपदा मोचन बल के जो महानिदेशक बने हैं वो तो अतुल करवाल ही बने हैं। स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप के नए प्रमुख कौन बने हैं? तो साथियों इसके प्रमुख कौन बने हैं ये आपसे पूछा जा रहा है, तो आलोक शर्मा का नाम आपको मालूम होना चाहिए। क्यों? क्योंकि आलोक शर्मा ही स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप के नए प्रमुख बने हैं।
तो अब साथियों यहाँ पर आपके शुरू हो चुके हैं रीजनिंग के प्रश्न शुरू हो चुके हैं। तो रीजनिंग का साथियों पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर आपको बताने क्या आएगा। जैसे कि यहाँ पर साथियों दो आया है, उसके बाद आपको बताना है कि अब कौन सा नंबर आएगा, यानी कि दो के बाद कौन सा आएगा, उसके बाद सोलह आया है, उसके बाद दो सौ छप्पन आया है। तो इसको साथियों अगर मैं करूं, अगर कुछ इस प्रकार से करूं साथियों, इस प्रकार से कुछ करूं, या मैं इसको ऐसे करना चाहूं, क्या मैं करना चाहूं साथियों, दो है, ठीक है ना, ये खाली जगह मैंने छोड़ दी, ये सोलह लिख दिया मैंने, ये दो सौ छप्पन मैंने लिख दिया। देखिए अगर इसकी गुणा हम दो सौ छप सॉरी दो सोलह की गुणा सोलह से कराएंगे तो ये आएगा, ठीक है ना। अगर हम इसकी गुणा साथियों दो से कराएं तो यहाँ पर चार आ जाएगा, फिर अगर हम इसकी गुणा चार से कराएं तो ये सोलह आ जाएगा। देखिए अब मुझे समझ में आ गया क्या कि ये जो नंबर है इसकी गुणा इससे ही कराना है तो अगला नंबर आपको मिलेगा। जैसे कि दो है, दो की गुणा दो से कराई तो अगला नंबर मिला, चार है, चार की गुणा चार से ही कराई तो अगला नंबर आपको मिला, सोलह है, सोलह की गुणा अगले से कराई, सोलह से कराई तो अगला नंबर मिला। तो कुल मिला के इस खाली जगह पर कौन सा शब्द आएगा, यानी कि यहां पर कौन सा शब्द आ जाएगा, तो चार आ जाएगा। चार ऑप्शन में है, देख लेते हैं एक बार, बिल्कुल साथियों चार ऑप्शन में है, तो आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। साथियों बिल्कुल शून्य से उठाया है और बिल्कुल शिखर तक आपको पहुंचा दूंगा। रीजनिंग का साथियों वो हर एक कॉन्सेप्ट, वो हर एक क्वेश्चन साथियों आज की इस वीडियो में आप लोग देख लेंगे। देखिए यहां पर अगर बात करें उनचास छात्रों वाली कक्षा में, यानी कि एक कक्षा है उसमें उनचास छात्र हैं, इसमें प्रवेश का जो क्रम है ना वो अट्ठारहवां है। कोई लड़का होगा प्रवेश, ठीक है, इसका क्रम जो है वो अट्ठारहवां है और आखिर से उसका क्रम क्या है, जैसे कि मान लीजिए ये एक पंक्ति है, मान लीजिए इसमें कितने लोग हैं साथियों, इसमें टोटल मिला के कुल मिला के उनचास लोग हैं, ठीक है। एक लड़का है साथियों प्रवेश, मान लेते हैं साथियों ये अगर इधर से इसको काउंट किया जाता है, इधर से इसको काउंट किया जाता है, तो इस लड़का, इसका नाम प्रवेश है, इसका जो इधर से क्रम है ना वो अट्ठारहवां है। तो पूछा जा रहा है कि इधर से अगर काउंट करें, हम इधर से काउंट करें तो इसका क्रम क्या होगा, ये आपको बताना है। देखिए अगर इधर से साथियों, ठीक है, अब आप मैं आपको एक शॉर्ट ट्रिक भी बता देता हूं कि कभी भी टोटल लड़के आपको पता हो कितने हो, एक तरफ से आपको क्रम दिया हो, पूछा जाए दूसरी तरफ से इसका क्रम क्या होगा, तो कुछ नहीं, उनचास यानी कि इस नंबर में से इसको घटा दो और उसके बाद इसमें एक जोड़ दो, आंसर आपका आ जाएगा। बहुत दिमाग आपको लड़ाने की जरूरत नहीं है। तो अगर बात करें इसमें से अट्ठारह जब हम घटाएंगे तो एक बचेगा, यहाँ पर तीन आएगा, फिर जब इसमें एक जोड़ेंगे साथियों तो आपका क्या आ जाएगा, बत्तीस आ जाएगा। यानी कि इधर से क्रम जब अट्ठारहवां होगा तो इधर से क्रम उसका क्या होगा, बत्तीसवां होगा। तो कुल मिला के आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ, और जिनका भी आंसर यहाँ पर डी है तो बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। यदि अंग्रेजी वर्णमाला के विपरीत क्रम में लिखकर अक्षर ए से शुरू करते हुए प्रत्येक दूसरे अक्षर को हटा दिया जाए तो ठीक मध्य में कौन सा अक्षर होगा। देखिए वैसे तो नॉर्मली हम लोग जो वर्णमाला, अंग्रेजी वर्णमाला लिखते हैं वो ऐसे लिखते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पर जो बताया गया है वो विपरीत क्रम में बताया गया है, यानी कि जेड की जगह ए आएगा और ए से शुरू होके यहाँ पर जेड आ जाएगा। तो अक्षर ए से शुरू करते हुए प्रत्येक दूसरे अक्षर को, देखिए पहले जो बात कही गई ना वो आप काम कर लीजिए, यानी कि विपरीत क्रम में कहा गया लिखने को तो विपरीत क्रम में लिख लीजिए। तो विपरीत क्रम में साथियों यहाँ पर हम लोग लिख लेते हैं ए बी सी, ठीक है, A B C D E F, उसके बाद साथियों जी, फिर एच आ जाएगा, फिर आई, फिर आपका जे आ जाएगा, फिर के आ जाएगा, फिर एल और फिर एम एन, ठीक है ना, ओ पी क्यू, यहाँ पर आपका क्यू आ गया, Q R S T U V W X X Y और जेड। तो ये जो पहला काम किया था साथियों वो हमने काम कर लिया है। ए से शुरू करते हुए बिल्कुल ए से शुरू किया है, प्रत्येक दूसरे अक्षर को हटा दिया जाए। अब यहां पर ध्यान दीजिए साथियों, प्रत्येक दूसरे ए से शुरू करते हुए प्रत्येक दूसरे अक्षर को हटा दिया जाए, ये आपसे कहा जा रहा है। ए से शुरू किया गया है यानी कि इसको हटाना है, इसको हटाना है, उसके बाद साथियों दूसरे अक्षर को हटाना है यानी कि इसको हटाना है, फिर इसको हटाना है, फिर इसको हटाना है, फिर साथियों इसको और फिर इसको और फिर इसको, ठीक है ना। ये हट गए मान लीजिए, हटा तो सकते नहीं तो इस तरीके से हो जाएगा। फिर साथियों इसको हटा दिया, इसको हटा दिया, इसको हटा दिया, इसको हटा दिया, ठीक है ना। इस प्रकार से साथियों ये हुआ है। अब जिनके ऊपर साथियों मैंने डैश लगाया वो मान लीजिए हट गए। अब आपको ये बताना है कि ठीक मध्य में कौन सा है। देखिए अगर बात करें, एक ये बी है, दूसरा डी है, ठीक है ना, तीन चार पाँच और उसके बाद साथियों छः सात आठ और फिर ये नौ दस ग्यारह बारह तेरह, यानी कि तेरह लेटर है। तो मेरा मानना है अगर हमें बीच का ढूंढना है तो हमें सातवां लेटर ढूंढना होगा। सातवां लेटर किधर से भी देख लो वही बीच का होगा। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, यानी कि ये सातवां जो है ना, ये साथियों बिल्कुल बीच का लेटर होगा और यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगर साथियों आप दोबारा से इस सवाल को समझेंगे तो खूब आसानी तरीके से आपकी समझ में आ जाएगा। उसके बाद देखिए F A T H E R यानी कि फादर में कौन सा अक्षर उसी स्थान पर है जिस पर वह वर्णमाला में। देखिए इस टाइप का क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि एक शब्द आपको दे दिया जाता है और पूछा जाता है कि इसमें कौन सा अक्षर उसी स्थान पर है जिस पर वो अंग्रे-, अंग्रेजी वर्णमाला में है। सबसे पहले तो ये लेटर आप लोग लिख लीजिए जो लिखा हुआ है यहाँ पर। एक काम पहला तो साथियों यही करेंगे, F A T H E R साथियों यहाँ पर हो गया। अब यहाँ पर अंग्रेजी वर्णमाला में स्थान पर है तो हम यहाँ पर ए से शुरू करेंगे, B C D E F. अब मुझे ये बताइए सेम पोजीशन किसकी है, तो सेम पोजीशन सिर्फ और सिर्फ ई की है, तो ई ही आपका साथियों राइट आंसर हो जाएगा। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि दिए गए वैकल्पिक शब्दों में से उस शब्द को आपको पहचानना है जो दिए गए शब्दों के अक्षरों में से नहीं लिखा जा सकता। देखिए इन लेटर्स यानी कि ये जो फिक्शन में जो लेटर आए हैं क्या वो इन इस शब्द में सारे लेटर है या नहीं है, ये हम लोग सबसे पहले देखते हैं। देखिए एफ आई सी है, बिल्कुल है साथियों, और टी आई ओ एन ये भी है, बिल्कुल है। यहाँ पर भी टी आई ओ एन है, ए सी टी है ना, ए सी है, ए, ए भी है, सी भी है, तो ये भी हो जाएगा। उसके बाद देखिए साथियों टी आई ओ एन यहाँ पर भी है और टी आई ओ एन यहाँ पर भी है। अब आपको सिर्फ एन ए ढूंढना है, तो एन ए तो हो गया, एन कहाँ पर, एन साथियों नहीं है, मतलब कुल मिला के दो बार यहाँ पर एन आया है ना, यहाँ पर एक ही बार एन आया है, तो कुल मिला के मैं कह सकता हूँ ये वाला साथियों ऑप्शन नहीं बन सकता इन लेटर्स की मदद से।
नहीं बन सकता, तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब है क्योंकि यही आपसे पूछा गया था। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि M I S T A K E को क्या लिखा जाता है, नौ सात छः पाँच चार एक दो लिखा जाता है। एन ए के ई डी को क्या लिखा जाता है, आठ चार एक दो तीन लिखा जाता है। तो उसी प्रकार I N T I M A T को क्या लिखा जाता है, ये आपसे कुल मिलाकर यहाँ पर पूछा जा रहा है। देखिए कभी भी आपके सामने साथियों ऐसे करके हो, मतलब बहुत ढेर सारे लेटर हो, उनके कोड लिखे हो, तो जो यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा ना वो एक तरीके से कोड ही पूछा जाएगा, जिसके आई का कोड यहाँ कहीं दे रखा होगा, तो आई का कोड ये है, दूसरे नंबर पर है, तो दूसरे नंबर पर कोड क्या है, सात है, तो आई की जगह पर साथियों सात आ जाएगा। ठीक है, इनकी अगर और सात यहाँ पर देखिए तीन ऑप्शन में भी है। ठीक है, अगर उसके अलावा बात करें ई का कोड क्या है, तो ई का कोड साथियों ये है, दो है, ठीक है, दो है, तो यहाँ पर साथियों दो आ जाएगा। अब आपको एक ऐसा ऑप्शन ढूंढना है जिसके शुरू में तो सात हो और अंत में दो हो, तो एकमात्र एक ऐसा ऑप्शन साथियों ऑप्शन नंबर बी ही है जहां पर शुरू में तो साथियों सात है और अंत में दो है। तो कुल मिला के ज्यादा समय क्यों साथियों ले सवाल में, शुरू का देख लो और अंत का देख लो और आंसर मिल जाता है तो बहुत अच्छी बात है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, यदि किसी सांकेतिक भाषा में M O N K E Y को क्या लिखा जाता है, X D J M N L लिखा जाता है, तो उसी कोड में साथियों T I ji E R को क्या लिखा जाएगा। अब यहाँ पर साथियों आपको ये देखना है कि कैसे क्या हुआ। देखिए एम को क्या एक्स बनाया गया है, तो एम तो बहुत दूर और एक्स बहुत दूर होता है, ओ और डी का भी कोई कॉम्बिनेशन नहीं बन रहा है, एन और जे का भी कोई कॉम्बिनेशन नहीं बन रहा है यहाँ पर। लेकिन अगर बात करें देखिए ये जो आपका वाई है ना, वाई के जस्ट पहले साथियों एक्स आता है, ये जो आपका ई है ना, ई के जस्ट पहले डी आता है, के के जस्ट पहले जे आता है और ओ के जस्ट पहले साथियों क्या आता है, एन आता है और एम के जस्ट पहले एल आता है। तो कुल मिला के मामला आपको साथियों मिल गया, यानी कि जो सबसे अंत में है ना वो सबसे पहले लिखना है, उससे एक नंबर माइनस करके, जो सबसे अंत में है ना, और यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा, एक नंबर माइनस करके, यानी कि यहाँ पर एस आ जाएगा, इसकी जगह पर ई है ना, एक माइनस करोगे तो डी आ जाएगा, यहाँ पर क्या आ जाएगा, जी की जगह पर एफ आ जाएगा, आई आई होता है साथियों नौ पर और एच होता है आठ पर और टी होता है बीस पर और एस एस होता है उन्नीस पर। तो कुल मिला के किसी ऑप्शन में क्या आपके यहाँ पर ये लिखा हुआ है साथियों, देखिए जरा S D F S D F H S कहाँ पर लिखा हुआ है, तो ये तो ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है, तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, यदि कूट भाषा में टी ओ पी एस को क्या लिखा जाता है, जी बी सी एफ लिखा जाता है। क्या लिखा जाता है साथियों, जी बी सी एफ लिखा जाता है। तो उसी कूट भाषा में क्या एस पी ओ टी को क्या लिखा जाएगा। देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये बीस पर होता है, ये सात पर होता है, ये पंद्रह पर होता है, ये दो पर होता है, ये सोलह पर होता है, ये तीन पर होता है, ये उन्नीस पर होता है, ये छह पर होता है। तो कोई कॉम्बिनेशन मुझे लग रहा है, अगर यहाँ पर साथियों इसको हम देखें और उसके बाद इसको हम देखें तो इसमें बिल्कुल लग रहा है, देखिए जो सबसे अंत में है वो सबसे पहले आ जाएगा, जो सबसे दूसरे सेकेंड लास्ट पे है वो सबसे दूसरे पे शुरू में आ जाएगा, यहाँ पर जो है वो यहाँ पर और जो सबसे शुरू में है वो सबसे अंत में आ जाएगा। तो कुल मिला के यही चीज हम यहाँ पर अपनाएंगे। एफ सबसे साथियों अंत में है ना, तो एफ सबसे पहले आ जाएगा, फिर सी आ जाएगा, फिर बी आ जाएगा, फिर जी आ जाएगा। तो कुल मिला के साथियों एफ सी बी जी साथियों आपका राइट आंसर हो जाएगा। और ऐसा कौन से ऑप्शन में है? ऐसा साथियों ऑप्शन नंबर बी में है, तो यही आपका बिल्कुल सही और करेक्ट आंसर हो जाता है भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। साथियों अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो यह माना जा सकता है कि वर्दी से या वर्दी को, ठीक है, आप पर आना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि जब कोई इतना प्यारा इतना अच्छा कंटेंट आपको दे रहा है एग्जाम वाला और आप इस हालत में साथियों वीडियो को लाइक नहीं कर रहे तो एक बहुत बड़ा अपराध आप कर रहे हैं। अगर आप चाहते हैं साथियों वर्दी इस साल आपको मिले और सिलेक्शन आप बहुत आराम से चाहते हैं साथियों, तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को साथियों शेयर भी अवश्य कर दीजिएगा इस वीडियो को पूरा देखने के बाद, और प्यारे से कमेंट के माध्यम से बता दीजिएगा कि क्लास आपको कैसी लग रही है। चलिए अब इस क्वेश्चन को देखिए, देखिए प्रश्न आकृति है, ये उत्तर आकृति है। अब जैसे इस आकृति का संबंध इससे है वैसे ही इस आकृति का संबंध इससे होगा, लेकिन यहां पर आएगी कौन सी आकृति? ऑप्शन नंबर ए वाली, बी वाली, सी वाली या डी वाली, बताइए। देखिए सिंपल सी चीज है, यहां पर कितनी भुजाएं हैं? यहां पर चार भुजाएं हैं, तो यहां पर पांच भुजाएं हो गई हैं, ठीक है ना, चार से पांच भुजाएं हो गई हैं। तो उसी प्रकार अगर बात करें साथियों कि यहाँ पर कितनी आकृति है, यहाँ पर कितनी भुजाएं हैं, एक दो तीन चार पाँच छह, तो यहाँ पर छह है तो यहाँ पर सात भुजाएं होंगी। तो अब देख लीजिए सात भुजाएं कहाँ पर है, यहाँ पर है तो नहीं, यहाँ पर भी नहीं, यहाँ पर छह है भुजाएं, यहाँ पर सात लग रही, एक दो तीन चार पाँच छह सात, सात भुजाएं हैं, तो यही साथियों आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है और आपसे पूछा जा रहा है कि एक व्यक्ति एक बिंदु से चलना शुरू करता है। चलिए मान लेते हैं हम इस बिंदु से हमने चलना शुरू कर दिया। चलिए उसके बाद कहा गया है कि उत्तर दिशा में वो दो किलोमीटर चलता है, तो उत्तर की तरफ साथियों हमने दो किलोमीटर चला दिया। फिर दाएं घूमता है तो फिर हमने दाएं घुमा दिया और दो किलोमीटर चला दिया। फिर दाएं घूमता है साथियों, फिर दाएं घूमता है और कितना चलता है और चलता है, चलिए चला दिया। बताइए कि अब वो किस दिशा में जा रहा है। तो अब साथियों वो किस दिशा में जा रहा है, तो ये नीचे वाली तो देखिए नीचे वाली जो होती है ना, अगर इंसान इधर आ रहा है तो ये तो दक्षिण दिशा होती है, तो कुल मिला के दक्षिण दिशा में वो जा रहा है। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर बताइए। पूछा जा रहा है कि एक घन की जिसके फलकों पर एक से छह बिंदु डाले गए हैं। बिल्कुल साथियों यहाँ पर चार है, यहाँ पर दो है, यहाँ पर तीन है, हो सकता हो पीछे छह हो, तीन हो, तीन तो सामने ही है, ठीक है। कुल मिला के नीचे दी गई अलग अलग अवस्थाओं का अध्ययन कीजिए। यदि नीचे तीन है तो ऊपर क्या होगा, यानी कि तीन के विपरीत आपसे पूछी जा रही है कौन सी आकृति होगी बताइए। मान लीजिए साथियों, मान क्या लीजिए तीन यहां पर है तो आपसे पूछी जा रही है कि यहां पर कौन सी आकृति होगी। ये दो वाली नहीं, दो के इधर वाली आपसे पूछी जा रही है, ये सिस्टम है यहां पर। अब देखिए अगर बात करें क्या बात करते हैं, दो यहाँ पर है और दो यहाँ पर है। चलिए भी तो सेम सेम है बिल्कुल। अब अगर यहाँ पर बात करें, ये वाली आकृति है ना, इस वाली आकृति में ये ऊपर आ गई है यहाँ पर। देखिए भाई साहब कहाँ पर, एक सेकेंड, जैसे कि ये वाली जो आकृति थी ना, ये ऐसे आ गई है यहाँ पर, ये यहाँ पर अब देखिए ऊपर की तरफ आ गई है। तो मुझे ये बताइए, अब ये जो छह वाली आकृति होगी ना, अब ये यहाँ पर चली गई होगी, यानी कि छह यहाँ पर आ गई होगी। तो अब मुझे ये बताइए कि तीन यहाँ पर है और छह यहाँ पर है, तो तीन का विपरीत क्या बनेगा, छह बिंदु वाला ही तो बनेगा साथियों। तो क्या आपका आंसर होगा, छह आपका आंसर हो जाएगा और छह ऑप्शन नंबर डी में है, तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या होगा। यहां पर अगर बात करें साथियों, किसी पैनल के पांच सदस्य एक पंक्ति में बैठे हैं। चलिए एक पंक्ति हम यहां पर बना लेते हैं और पांच सदस्यों की यहां पर हम लोग जगह बना लेते हैं। चार हो गए, पांच हो गए, चलिए कोई दिक्कत नहीं, पांच हो गए। बी के बाएं ए है, तो बी मान लीजिए कहीं पर बना लो, कहीं पर भी बना लो, मान लीजिए यहां पर बना लो। बी का बायां किधर है, बी का बायां इधर है, बी के बाएं ए है लेकिन सी के दाएं है, ठीक है, यानी कि सी के दाएं, सी, सी के दाएं ए हो गया। अब यहां पर हमने एक एक्स्ट्रा लिया ना, तो इसको हम कट कर देंगे क्योंकि हमें पांच ही लोग की जगह बनाना है, पांच लोग हो गए। उसके बाद लिखा हुआ है बी के दाएं डी है, तो बी के दाएं डी हो गया। उसके बाद लिखा है बी के दाएं, बी के दाएं डी है, बी के दाएं डी है लेकिन ई के बाएं है, यानी कि ई के बाएं हो गया। बैठा हो तो उस सदस्य का पता लगाइए जो पंक्ति में मध्य में बैठा हो, तो मध्य में तो साथियों बी बैठा है, इसलिए सही जवाब आपका जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ, यानी कि मध्य में कौन बैठा है, मध्य में बैठा है बी। चलिए, यदि किसी जगह कुछ कुछ लड़के हैं और कुछ कुत्ते हैं, यदि सिरों की संख्या कितनी बताई गई है, सात बताई गई है, और पैरों यानी कि टांगों की संख्या कितनी बताई गई है, बीस बताई गई है, तो ये बताइए कि वहां कितने लड़के और कितने कुत्ते होंगे। इस टाइप का भी क्वेश्चन मैथ में भी पूछा जाता है और रीजनिंग के सेक्शन में भी पूछा जाता है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को साथियों हम अगर ऑप्शन की मदद से करें तो बहुत आसान हो जाएगा हमारे लिए। देखिए यहाँ पर कहा गया है, देखिए अगर हम ऑप्शन नंबर ए को सही माने और यहाँ पर अगर बात करें दो लड़के हैं तो दो सिर होंगे, पांच कुत्ते हैं तो पांच सिर होंगे, यानी कि कुल मिला के सिर की संख्या जो यहाँ पर बन रही है वो कितनी बन रही है, वो सात बन रही है। और यहाँ पर भी दे रखा है सिरों की संख्या सात है, तो ये तो सही होगा। लेकिन अगर बात करते हैं साथियों के टांगों यानी कि पैरों की संख्या बीस है, तो देखिए दो लड़के हैं तो दो लड़के हैं, हर एक के दो दो पैर होते हैं, तो कुल मिला के चार पैर ये हो गए, और पांच कुत्ते हैं और हर एक कुत्ते के चार पैर होते हैं, तो पांच चौक आपके कितने हो जाएंगे, पांच चौक बीस हो जाएंगे, तो ये तो कुल मिला के चौबीस पैर बन रहे हैं, लेकिन यहाँ पर बीस पैर होना चाहिए, तो ये ऑप्शन नंबर ए वाला आपका गलत हो जाएगा। उसके बाद अगर बात करते हैं, देखिए चार कुत्ते हैं तो चार कुत्तों के कितने पैर हो जाएंगे, सोलह पैर हो जाएंगे, प्लस तीन के कितने पैर, तीन लड़कों के कितने पैर हो जाएंगे, तीन दूना छः, छः पैर हो जाएंगे, तो ये भी साथियों बीस नहीं बन रहा है, ये भी गलत हो जाएगा। उसके अलावा ऑप्शन नंबर सी वाले की अगर बात करें, देखिए तीन और चार सर इसके हो गए, तीन सर इसके हो गए, तो कुल मिला के सिरों की संख्या कितनी बनी? सिरों की संख्या सात बनी, बिल्कुल सही। अब पैरों की संख्या देखिए क्या बीस बन रही है, चार लड़के हैं तो चार दूना आठ, यानी कि आठ पैर तो इनके हो गए, और तीन इन, तीन कुत्ते हैं, हर एक कुत्ते के चार पैर, तो चार तिया बारह, बारह पैर इनके हो गए, तो कुल मिला के साथियों बीस क्या बनी, बीस पैरों की संख्या बनी। तो ये तो बिल्कुल सही तरीके से फिट आ गया, इसलिए राइट आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर बताइए। यहां पर अगर बात करें कि अमित पूर्व दिशा में 15 किलोमीटर चलता है, तब वह बाएं मुड़कर 5 किलोमीटर जाता है, फिर बाएं मुड़कर 15 किलोमीटर चलता है, तो अमित प्रारंभिक स्थान से कितनी दूर है बताइए। तो अमित एक लड़का है, ये पूरब की दिशा में जाता है 15 किलोमीटर, तो साथियों अमित मान लेते हैं यहाँ पर है और ये पूरब की दिशा में जाता है 15 किलोमीटर, तो 15 किलोमीटर हमने इसको चला दिया। उसके बाद तब वो बाएं मुड़ता है, बायां किधर होता है, देखिए दो चीजें होती हैं, अगर आपसे कहा जाए सीधा हाथ पर मुड़िए, ठीक है ना, सीधा हाथ जो होता है वो दायां हाथ होता है आपका, और उल्टा हाथ जो होता है, उल्टा हाथ साथियों क्या होता है, ये आपका बायां हाथ होता है। तो यहाँ पर क्या कहा गया है, यहाँ पर कहा गया है कि बाएं मुड़ना है, तो जब कोई इधर जा रहा होगा तो बायां मुड़ेगा, बायां इधर ही तो मुड़ेगा, तो ये पांच किलोमीटर चला दिया। उसके बाद कह रहे हैं कि फिर बाएं मुड़ना है और फिर पंद्रह किलोमीटर चलाना है, तो फिर बाएं मोड़ दिया, फिर पंद्रह किलोमीटर चला दिया। तो अमित प्रारंभिक स्थान से कितनी दूर है, यानी कि इस स्थान से कितनी दूर है, तो जब ये पांच किलोमीटर है तो ये भी पांच किलोमीटर होगा। तो अमित प्रारंभिक स्थान से कितने किलोमीटर दूर है, मैं कहूंगा पांच किलोमीटर दूर है आंसर है। तो कुल मिला के साथियों यहाँ पर राइट आंसर की अगर बात करें, राइट आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। देखिए दी गई अक्षर श्रृंखला के खाली स्थानों में क्रम से रखने पर निम्नलिखित में से कौन सा अक्षर समूह साथियों उसे पूरा करेगा, यानी कि जो आपको साथियों खाली जगह दिख रही है ना, जिसके ए के बाद सी है, उसके बाद खाली जगह है, तो यहाँ पर एक लेटर आएगा वो आपको बताना, उसके बाद जी ए है, ठीक है, जी ए के बाद साथियों एक खाली जगह यहाँ पर है वो बन नहीं पाया, एक खाली जगह है, फिर सी जी है, फिर एक खाली जगह है, फिर सी सी है, फिर एक खाली जगह है। देखिए कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए तो सबसे पहला काम आप एक काम करो कि इन लेटर्स को काउंट कर लो खाली जगह के साथ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह। अब बारह है साथियों, या तो देखिए चार चार का पेयर बनेगा या साथियों तीन तीन का पेयर बनेगा, तो चार चार का पेयर एक बार बना लीजिए, तो एक दो तीन चार ये एक अलग पेयर बन गया, एक दो तीन चार ये एक अलग बन गया, एक दो तीन चार ये एक अलग बन गया। अब आप देखिए बीच में सी सी आ रहा है, तो यहाँ पर तो सी है, अगर हम यहाँ पर भी सी कर देंगे तो बीच में सी यहाँ पर भी, बीच में सी यहाँ पर भी, बीच में सी यहाँ पर भी होना चाहिए, बीच में सी यहाँ पर भी आ गया। अब पूरा आपका जो बना है ना वो ए सी सी जी बना है, यहाँ पर भी ए सी सी जी बना है, तो यहाँ पर भी साथ ही ए सी सी जी बन जाएगा। अब आप एक काम और कर लो कि आपने जो अपने पेन से लिखा है वो यहाँ पर लिख लो, जैसे कि आपने सी लिखा है, सी लिखा है, ए लिखा है, जी लिखा है। और अब आप दूसरा काम ये कर लो कि ये कौन से ऑप्शन में है साथियों, देख लीजिए सी सी ए जी कहां पर लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है, तो बस यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए साथियों सही जवाब आपका यहां पर क्या हो सकता है। देखिए यहां पर कहा गया है कि एक ग्राम प्रधान जो है ना वो दस लाख है, ये बिल्कुल साथियों दस लाख की अगर बात करें, ठीक है, हाँ, एक ग्राम प्रधान दस लाख मूल्य का ट्रैक्टर एक किसान को, मतलब ग्राम प्रधान जो है दस लाख का ट्रैक्टर किसान को दस प्रतिशत नुकसान से देता है, ठीक है, बेचता है। किसान क्या करता है, दोबारा उस ट्रैक्टर को ग्राम प्रधान को दस प्रतिशत फायदे पर बेच देता है। तो इन दोनों के साथियों सौदे का परिणाम क्या होगा, ये आपसे कुल मिला के पूछा जा रहा है। कभी भी आपको साथियों इस टाइप का क्वेश्चन दिखे ना तो आप क्या करो साथियों, कितने की अगर बात की गई यहाँ पर साथियों, यहाँ पर एक तरीके से बात करें दस लाख की यहाँ पर बात की गई है, तो पहले तो दिया जाता है दस प्रतिशत नुकसान पर, यानी कि नब्बे बटे सौ। अरे भाई बीस प्रतिशत नुकसान पर दिया जाता तो अस्सी बटे सौ में लिखते हैं, ठीक है, और दोबारा जो दिया जाता है वो दस प्रतिशत फायदे के साथ दिया जाता है, यानी कि एक सौ दस बटे सौ आ जाएगा। बस इसको साथियों कैलकुलेट कर लो, आंसर आपका आ जाएगा। अब ये दो जीरो नीचे है, एक जीरो ऊपर है, एक जीरो ऊपर, ये कट जाएगा, ठीक है ना। इन दो जीरो से साथियों ये दो जीरो आपके कट जाएंगे। अब अगर बात करते हैं साथियों यहाँ पर देखिए ये दस हजार आपका हो जाएगा, कितना हो जाएगा, बिल्कुल साथियों दस हजार आपका ये बचेगा, और उसके अलावा नौ की ग्यारह से गुणा करोगे तो निन्यानवे यहाँ पर ये आ जाएगा, यानी कि मैं कह सकता हूं साथियों निन्यानवे कितना हो जाएगा एक तरीके से, एक सेकेंड, यानी कि एक तरीके से अगर बात करें साथियों ती-, चार जीरो लगे, यहाँ पर देखिए कितने जीरो, छह जीरो तो थे, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, दो जीरो जिसमें से कट गए, अब कितने बचे, चार जीरो बचे हैं, तो चार जीरो यहाँ पर भी और चार जीरो हमें यहाँ पर भी लगाना होंगे साथियों। तो कुल मिला के अगर बात करें नौ लाख नब्बे हजार यहाँ पर आ गया है, कितना आ गया है साथियों, नौ लाख नब्बे हजार यहाँ पर आ साथियों आ गया है। तो इतनी बात साथियों आपकी समझ में आ गई। अब देखिए, देखिए यहाँ पर अगर बात करें, अब यहाँ पर कितना है, नौ लाख नब्बे हजार आया है। अब देखिए अब ये क्या कर रहा है कि इसने दोबारा से साथियों, किसान ने दोबारा से किसको ट्रैक्टर बेचा है, ग्राम प्रधान को ट्रैक्टर बेचा है। देखिए आप सबसे पहले अगर बात करें, ये दस लाख का ट्रैक्टर है, इस पर दस प्रतिशत का नुकसान सहकर यानी कि नौ लाख का, दस लाख का है ना, तो नौ लाख का साथियों किसको दिया था, ये किसान को दिया था। अब किसान क्या कर रहा है साथियों, किसान क्या कर रहा है, किसान इसमें साथियों अब देखिए एक लाख का तो उधर घाटा हुआ, ठीक है, दस लाख का था, नौ लाख का यहाँ पर बेचा। अब किसान दोबारा से कितने का बेच रहा है, नौ लाख नब्बे हजार का बेच रहा है। तो नौ लाख का दिया था, अब नौ लाख नब्बे हजार का साथियों खरीद रहा है, तो कुल मिला के अगर बात करें नब्बे हजार का यहाँ पर घाटा हो रहा है किसको, ग्राम प्रधान को। तो कुल मिला के कौन सा आपका ऑप्शन सही होगा, ऑप्शन नंबर सी वाला आपका सही हो जाएगा, यानी कि ग्राम प्रधान को नब्बे हजार की यहाँ पर हानि हो रही है।
एक कमरे की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः, यानी कि लंबाई की बात की गई साथियों, लंबाई अगर पाँच मीटर है, चौड़ाई अगर कमरे की चार मीटर है और ऊंचाई अगर कमरे की तीन मीटर है तो चारों दीवारों का क्षेत्रफल क्या होगा? देखिए इस टाइप से क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। तो आपको साथियों सबसे पहले ये मालूम होना चाहिए कि चारों दीवारों के क्षेत्रफल का एक सूत्र होता है, वो सूत्र क्या होता है? तो वो सूत्र साथियों ये होता है टू, ठीक है, टू एच, एच क्या हो जाएगा यहाँ पर साथियों, ऊंचाई हो जाएगी। उसके अलावा साथियों एल प्लस बी, एल क्या हो जाएगा, लंबाई हो जाएगा, और बी क्या हो जाएगा, चौड़ाई हो जाएगी, ब्रेथ हो जाएगी। देखिए अब टू एच, एच कितना है, तीन है, तो यहाँ पर छह आ जाएगा। उसके अलावा एल कितना है, एल आपका पांच है और वो चार है, तो साथियों कुल मिला के यहाँ पर नौ आ जाएगा, यानी कि नौ पंजे पैंतालीस, नौ छंग आपका कितना हो जाएगा, चौवन हो जाएगा। तो कुल मिला के साथियों चारों दीवारों का क्षेत्रफल कितना निकल कर आएगा, चौवन वर्ग मीटर निकल कर आएगा, और यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि चार अंकों की छोटी से छोटी संख्या बताइए जिसे दो से, तीन से या चार से या पांच से या छह से और या सात से विभाजित करें तो प्रत्येक दशा में एक शेषफल बचे। यानी कि क्या वो, अ, क्या वो संख्या बारह सौ साठ है कि जिसे अगर दो से विभाजित करते हैं तो एक शेषफल बचता है? नहीं साथियों, क्या अगर यहां पर देखिए ये दो से तो ये तो विभाजित हो जाएगी, लेकिन अगर इसको हम दो को अगर इससे विभाजित करें, ठीक है, और फिर कहें एक शेषफल बचे तो नहीं बचेगा, ठीक है। यहां पर अगर बात करें साथियों, यहां पर बिल्कुल बच जाएगा कि अगर हम साथियों बारह सौ अट्ठावन को दो से कट करें, बिल्कुल एक, बिल्कुल आपका साथियों पूरा पूरा कट जाएगा। तो अगर हम बारह सौ उनसठ को विभाजित करेंगे तो एक शेषफल बचेगा, लेकिन क्या तीन से इसको विभाजित करने पर एक शेषफल बचेगा? देख लेते हैं, ये तो पूरा कट जाए, तीन चौक बारह, तीन एकम तीन, ठीक है, तीन निम सत्ताईस, यहाँ पर दो शेषफल बच रहा है, तो ये भी उत्तर नहीं हो सकता, ये भी उत्तर नहीं हो सकता, यानी कि ऑप्शन नंबर ए वाला भी उत्तर नहीं हो सकता और सी वाला भी उत्तर नहीं हो सकता। इसकी अगर बात करें, देखिए बारह सौ चौसठ अगर मान लीजिए इसको दो सौ कट करेंगे तो एक शेषफल बच जाएगा, यानी कि सॉरी इसमें तो ये तो पूरा पूरा कट जाएगा, लेकिन जब इसको दो से कट करेंगे तो एक शेषफल बच जाएगा। क्या अगर तीन से इसको शेषफल करते हैं तो, तो भी साथियों की अगर बात करें, क्या अगर हमारा एक शेषफल बचेगा? ये तो पूरा पूरा कट जाएगा, ये भी पूरा पूरा कट जाएगा, लेकिन यहाँ पर दो शेषफल बचेगा तो ये भी उत्तर नहीं होगा। लेकिन साथियों बारह सौ इकसठ एक ऐसा नंबर है, बारह सौ इकसठ एक ऐसा नंबर है जिसे दो से विभाजित करोगे तो एक शेषफल बचेगा। देख लीजिए साथियों ये पूरा कट गया, दो तीन छह हो गए, एक शेषफल बच गया। उसके अलावा बारह सौ इकसठ को अगर तीन से विभाजित करोगे तब भी साथियों एक शेषफल बचेगा, तीन चौक बारह, तीन दूना छह, एक शेषफल बच गया। उसकी उसी प्रकार साथियों बारह सौ इकसठ को अगर सात से विभाजित करोगे, सात एकम सात, तब भी एक शेषफल बचेगा। देख लीजिए सात एकम सात, यहाँ पर पांच आ जाएगा, सात अट्ठे आपका छप्पन हो जाएगा, एक शेषफल बच गया। तो कुल मिला के सही जवाब अगर आपका ऑप्शन नंबर बी है तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए सही जवाब क्या है। तो यहाँ पर अगर बात करते हैं कि एक धार्मिक आयोजन में स्त्रियां हैं और पुरुष हैं, क्या है साथियों, स्त्रियां भी हैं और पुरुष भी हैं। स्त्रियों का अनुपात अगर तीन है तो पुरुष का अनुपात दो होगा। अगर बीस पुरुष और आ जाने से अनुपात उलट जाता है, यानी कि अब ये अनुपात स्त्रियां पुरुष का था,
तीन अनुपात दो, तो इसका उलट करके यानी कि दो अनुपात तीन हो जाता है। तो स्त्रियों की संख्या क्या है, देखिए अगर बात करते हैं, एक तो फीमेल है और एक मेल है। फीमेल का अनुपात जो है वो तीन एक्स है और मेल का अनुपात साथियों दो एक्स है। आपसे पूछा गया है स्त्रियों की संख्या क्या है, यानी कि एक्स का मान निकालना होगा, फिर एक्स की गुणा तीन से करा देंगे, वो हमारी फीमेल की स्त्रियों की संख्या मालूम पड़ जाएगी हमें। अब यहाँ पर अगर साथियों बात करते हैं, देखिए ये तीन एक्स हो गया फीमेल और ये दो एक्स हो गया मेल। कहा जा रहा है कि अगर इसमें 20 पुरुष आ जाते हैं, 20 पुरुष जुड़ जाते हैं, 20 पुरुष जोड़ दिए तो इनका जो अनुपात है वो उलट जाता है, यानी कि तीन अनुपात दो था ना, उलट दिया तो दो अनुपात तीन हो गया। अब इसको सॉल्व करा लीजिए और एक्स का मान मालूम कर लीजिए और एक्स इसमें फिट कर दीजिए, आपको स्त्रियों की संख्या मालूम पड़ जाएगी। तीन की तीन से कराएंगे साथियों तो नौ एक्स आएगा, उसी प्रकार दो की दो से कराएंगे तो चार एक्स आएगा, प्लस आपका यहाँ पर चालीस आ जाएगा। नौ एक्स में से चार एक्स जाएगा, ठीक है, तो पांच एक्स आपका बचेगा, पांच एक्स बराबर कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा, और एक्स बराबर कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। तो आपको तीन एक्स मालूम करना है, एक्स बराबर आठ है तो तीन एक्स बराबर कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा, और यहाँ पर साथियों कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, यानी कि पुरुष साथियों सोलह है और स्त्रियों की संख्या चौबीस है, तो चौबीस आपका साथियों बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि यदि ब्याज की कीमत दस प्रतिशत कम हो जाए तो गृहिणी द्वारा इसका उपभोग कितना प्रतिशत अधिक किया जाए ताकि इसका मद पर व्यय, इसका इस मद पर व्यय कम ना हो। देखिए दो चीजें आपको ध्यान रखना है, ये प्रतिशत इस टाइप का बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में, मतलब बहुत सारे नहीं, एक तो आता आता है बस, बहुत सारे का मतलब ये है कि लैंग्वेज थोड़ी चेंज कर दी जाती है, प्याज की जगह कुछ और कर दिया जाएगा। यहाँ पर एक प्रतिशत लिखा होगा, सबसे पहले वो प्रतिशत आपको लगा देना है और हर हालत में आपको साथियों सौ से गुणा कर देना है। लेकिन अगर यहाँ पर कम लिखा हो, दस प्रतिशत कम, तो आप दस प्रतिशत कम कर देना, यानी कि सौ में से दस कम कर देना। अगर यहाँ पर लिखा हुआ बीस प्रतिशत कम हो जाए तो आप सौ में से बीस कम करके लिख देना, यानी कि अस्सी लिख देना। अगर यहाँ पर लिखा हुआ दस प्रतिशत अधिक या बीस प्रतिशत अधिक हो जाए तो आप लिख देना साथियों एक सौ बीस, ठीक है ना। अब इसको सॉल्व करा लो साथियों, यानी कि सौ बटे नौ यहाँ पर आ गया। अब इसको साथियों बस आपको कैलकुलेट कराना है। देखिए नौ एकम नौ हो जाएगा, नौ एकम नौ हो गया, नौ एकम नौ हो गया साथियों। अब यहाँ से क्या जाएगा, यहाँ से अगर बात करें तो एक यहाँ पर जाएगा, फिर से साथियों नौ एकम नौ हो गया। अब कितना बचा, एक बचा और नीचे नौ आ जाएगा, तो कुल मिला के साथियों ग्यारह सही एक बटे नौ प्रतिशत आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और जिनका भी आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी है तो बिल्कुल करेक्ट है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, देखिए और बताइए साथियों सही जवाब आपका यहाँ पर क्या हो सकता है। दो संख्याओं का योगफल जो है ना साथियों वो अड़सठ दे रखा है तथा उनका अंतर यानी कि उन्हीं दो संख्याओं के वर्गों का अंतर जो दे रखा है वो छत्तीस दे रखा है। इन दो संख्याओं का गुणनफल क्या होगा, यानी कि मैं कह सकता हूं पहली संख्या x मान लेते हैं, दूसरी संख्या y मान लेते हैं, तो दोनों संख्याओं के वर्गों का योगफल, योगफल हमने कर दिया, जो योगफल दे रखा है वो अड़सठ दे रखा है और जो उनके वर्गों का अंतर दे रखा है यानी कि माइनस दे रखा है वो छत्तीस दे रखा है। दोनों संख्याओं का गुणनफल आपसे साथियों पूछा जा रहा है, ये आपसे कुल मिला के पूछा जा रहा है। बताइए, देखिए एक सूत्र मैं आपको यहाँ पर बतला देता हूं, वो आप लोग साथियों अगर ध्यान रखते हैं, अगर याद रखते हैं तो इस सवाल को करना साथियों आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा, ठीक है ना। उस सूत्र को साथियों आप लोग क्या करेंगे, बस एक बार आप लोग ध्यान रखेंगे। देखिए वो सूत्र ये है x square plus y square, ठीक है, और बराबर x square minus y square. देखिए ये दोनों चीजें तो दे रखी हैं, मतलब बराबर के इधर प्लस वाला आएगा और बराबर के इधर माइनस वाला आएगा, इसमें प्लस लगा के टू एक्स वाई और आ जाएगा, बस ये सूत्र है। अब आपके पास ये भी है, आपके पास इसकी वैल्यू भी है, आपको इसकी वैल्यू निकालना है और कोई दिक्कत नहीं है। देखिए इसकी वैल्यू क्या x square plus y square की वैल्यू अड़सठ है तो इसकी जगह अड़सठ आ जाएगा, प्लस टू एक्स वाई आपको नहीं पता है तो टू एक्स वाई ऐसे ही आप लिख दोगे। X square minus y square की भी वैल्यू आपको पता है थर्टी सिक्स है तो यहाँ पर थर्टी सिक्स आ जाएगा। अब अगर बात करते हैं ना साथियों, यहाँ पर देखिए, बस यहाँ पर देखिए एक मैंने मिस्टेक कर दी है, मैंने एक मिस्टेक ये कर दी है कि यहाँ पर प्लस नहीं यहाँ पर माइनस आएगा, तो यहाँ पर भी साथियों माइनस आ जाएगा। अब देखिए अब आप अगर बात करें ना टू एक्स वाई हो जाएगा बराबर छत्तीस माइनस अड़सठ हो जाएगा। अब अगर बात करते हैं देखिए छत्तीस में से अड़सठ जा नहीं सकता, बड़ी संख्या में माइनस है तो ये दोनों संख्या आपस में होंगी तो माइनस, लेकिन जो संख्या आएगी वो माइनस की आएगी। तो आठ में से छः जाएगा दो बचेगा, छः में से तीन जाएगा साथियों एक तरीके से तीन बचेगा, और ये तो आपका टू एक्स वाई है ही माइनस का बराबर। अब इस माइनस से साथियों माइनस कैंसिल हो जाएगा, एक्स वाई बराबर क्या आ जाएगा बत्तीस बटे दो आ जाएगा, दो से कट होगा साथियों सोलह आ जाएगा, यानी कि x का जो मान निकलेगा वो साथियों सोलह निकलेगा। और उन दो संख्याओं का गुणनफल क्या होगा, तो साथियों एक तरीके से अगर बात करें ना, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, x बराबर थोड़ी ना सोलह होगा, एक्स वाई बराबर सोलह होगा, एक्स वाई बराबर सोलह होगा, तो उन दोनों संख्याओं का गुणनफल एक्स वाई था और यहाँ पर साथियों सोलह आ जाएगा और आंसर भी आपका क्या आ जाएगा, सोलह ही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। साथियों अगर क्लास आपको पसंद आ रही है तो क्लास को लाइक कर दीजिए, क्लास को शेयर कर दीजिए और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को भी तुरंत सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए। एक पुस्तकालय में तेईस हजार चार सौ पैंतालीस पुस्तकें, कितनी पुस्तकें साथियों, तेईस हजार चार सौ पैंतालीस पुस्तकें हैं। और क्या लिखा हुआ है साथियों, यहाँ पर जो गैर कथा साहित्य पुस्तकें हैं और कथा साहित्य पुस्तकें हैं इनका अनुपात दे रखा है, यानी कि टोटल पुस्तकें तो साथियों तेईस हजार चार सौ पैंतालीस है, लेकिन जो गैर साहित्य गैर कथा साहित्य पुस्तकें हैं अगर वो दो हैं तो कथा साहित्य पुस्तकें सात हैं। पूछा जा रहा है कथा साहित्य पुस्तकों की संख्या क्या है। देखिए दो तरह की पुस्तकें, एक तो टू एक्स हो जाएगा, एक सात एक्स हो जाएगा। आपसे कथा साहित्य पुस्तकों की संख्या पूछी जा रही है, यानी कि आपसे सात एक्स का मान पूछा जा रहा है। कुछ नहीं, एक्स का मान मालूम कर लो और उसकी सात से गुणा करा लेना, सात एक्स का मालूम मान पड़ जाएगा, यानी कि कथा साहित्य पुस्तकों की संख्या आपको मालूम पड़ जाएगी। ये कैसे कराओगे मैं आपको बताऊंगा। कुल मिला के पुस्तकें तेईस हजार चार सौ पैंतालीस हैं, हमको सात एक्स की वैल्यू ज्ञात करना है तो सात यहाँ पर लिख लो, नीचे इन दोनों का जोड़ आ जाएगा यानी कि नौ आ जाएगा। अब नौ के भाग इनसे दे तो दे देते हैं, नौ एकम नौ, नौ दूना आपका अट्ठारह हो जाएगा, पाँच जाएगा चौवन हो जाएगा, नौ पंजे पैंतालीस, नौ छंग आपका चौवन हो जाएगा और जीरो लग के नौ पंजे आपका पैंतालीस हो जाएगा। दो नंबर एक साथ कट कर रहे हैं ना, इसलिए जीरो बढ़ेगा। अब छब्बीस सौ पाँच की साथियों गुणा करा लो सात से, छब्बीस सौ पाँच की गुणा करा लो साथियों सात से, सात पंजे आपका पैंतीस हो जाएगा, सात छंग आपका बयालीस हो जाएगा, सात दूना चौदह और आपका अट्ठारह हो जाएगा। देखते हो आपके सामने क्या बच जाता है, अट्ठारह हजार दो सौ पैंतीस बच जाता है। अट्ठारह हजार दो सौ पैंतीस साथियों आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है ना। तो कुल मिला के साथियों यहाँ पर देखिए टू एक्स था और सात एक्स था, मैंने आपसे कहा था सात एक्स की साथियों वैल्यू मालूम करना और सात एक्स की वैल्यू आ चुकी है अट्ठारह हजार दो सौ पैंतीस आपका सही जवाब हो जाता है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि तीन संख्याओं में पहली दूसरी से दोगुनी है और तीसरी से तीन गुनी है। संख्याओं का औसत अगर अट्ठासी है तो पहली संख्या और तीसरी संख्या बता करो और उनके बाद उनका अंतर मुझे बता दो। इतना सा काम साथियों आपको करना है। देखिए तीन तरह के यहाँ पर संख्या मान लेते हैं, एक्स है, वाई है और साथियों जेड है। यहाँ पर कहा जा रहा है कि जो पहली संख्या यानी कि ये पहली संख्या जो है ये दूसरी से तो दोगुनी है लेकिन तीसरी से तीगुनी, तीन गुनी है। मान लीजिए साथियों इसको अगर हम दो मान लेते हैं, पहली संख्या इस तीसरी संख्या से तीन गुनी है, तीन गुनी है तो बोले तो छह हो जाएगी, मतलब इससे दो गुनी है तो ये अगर तीन है तो ये दो गुनी होगी। अरे भाई यही ऐसे ही तो आएगी। पहली संख्या तीसरी संख्या से तीन गुनी है, तीन गुनी कर दी, और दूसरी से दो गुनी है तो दो गुनी कर दी, ठीक है। तो अनुपात अब आपको मालूम पड़ गया। अब अगर बात करें मान लीजिए साथियों छह एक्स प्लस तीन एक्स प्लस टू एक्स, ये क्या है, ये साथियों तीन संख्याएं हैं, इनका जो औसत दे रखा है वो साथियों अट्ठासी दे रखा है, औसत आपका अट्ठासी हो जाएगा। अगर मैं आपसे कहूं कि इनका जोड़ कितना है साथियों तो अट्ठासी की गुणा तीन से करा दो, आपको इनका जोड़ मालूम पड़ जाएगा। आठ तीन आपका चौबीस हो जाएगा, आठ तीन आपका चौबीस और आपका दो छब्बीस हो जाएगा, यानी कि इन तीनों संख्याओं का जोड़ जो निकलेगा वो दो सौ चौसठ निकलेगा। अब देख लीजिए कितना है, ये पांच एक्स ग्यारह एक्स हो जाएगा कुल मिला के, यानी कि ग्यारह एक्स की वैल्यू कितनी आई है, दो सौ चौसठ आई है। तो एक्स की साथियों वैल्यू कितनी आएगी, दो सौ चौसठ, एक सेकेंड, दो सौ चौसठ बटे ग्यारह हो जाएगी, तो दो सौ चौसठ बटे ग्यारह हो जाएगी। ग्यारह दूना बाईस हो जाएगा और चार जाएगा चवालीस हो जाएगा, ग्यारह चौक आपका चवालीस हो जाएगा, यानी कि एक्स बराबर आपका जो साथियों निकलेगा वो कितना निकलेगा, वो साथियों आपका चौबीस निकलेगा। अब कोई दिक्कत नहीं है, देखिए आपको एक्स बराबर पता चल गया है चौबीस है। आपसे पूछा जा रहा था कि पहली संख्या यानी कि ये सिक्स एक्स और तीसरी संख्या के बीच अंतर क्या होगा, तो इनके बीच वैसे अगर अंतर देखें तो चार एक्स का अंतर है, ठीक है। या ऐसे करा लो चौबीस की गुणा छः से कराओ, उसके बाद चौबीस की गुणा गुणा दो से कराओ, फिर उन दोनों का अंतर कराओ, या ऐसे करा लो इन दोनों का अंतर कितना है, सॉरी इन दोनों का अंतर कितना है साथियों चार एक्स है, तो चौबीस की गुणा साथियों सीधे सीधे चार से करा लो, चार चौक आपका सोलह हो जाएगा, चार दूना आठ और आपका एक नौ हो जाएगा, तो कुल मिला के छियानवे अंतर जाकर बैठेगा ए और बी का। तो यही आपका साथियों सही जवाब हो जाएगा, नाइन्टी सिक्स आपका बिल्कुल सही जवाब है। और जिनका भी साथियों आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी है तो बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपके स्क्रीन पर देखिए, यहाँ पर साथियों 40 लीटर यौगिक है, मतलब 40 लीटर का एक यौगिक है जिसमें रसायन ए है, जिसमें रसायन ए नहीं चार लिखा हुआ है साथियों, क्या लिखा है, ए, ये एक तरीके से ए ही लिखा है, जिसमें रसायन ए की मात्रा जो है ना वो 10 प्रतिशत है और उसमें कितना रसायन ए और मिलाया जाए ताकि नए यौगिक में रसायन कितना हो जाए, ये बयालीस प्रतिशत साथियों होना चाहिए। कितना होना चाहिए एक तरीके से अगर बात करें ना, देखिए ये एक तरीके से बीस प्रतिशत है, चलिए, और रसायन ए जो है ना ये साथियों बीस प्रतिशत है, कुछ टाइप एक मिस्टेक हो जाती है। देखिए अब यहाँ पर अगर साथियों बात करते हैं, क्या बात करते हैं कि 40 लीटर का यौगिक है, इसमें 10 प्रतिशत अगर ए है, अरे भाई दूसरा रसायन भी तो होगा, बी भी तो रसायन होगा। अगर साथियों 10 प्रतिशत ए है तो साथियों कुल मिला के चार है, और दूसरी चीज क्या होगी, दूसरी चीज 36 होगी। उसमें कितना रसायन ए और मिलाया जाए, मैं कहूँगा साथियों इसमें अगर बात करें ना, इसमें अगर बात करें साथियों इसमें एक्स और मिला दिया जाए, इसमें एक्स और मिला दिया जाए कि नए यौगिक में रसायन 20 प्रतिशत हो जाए, तो ये कुल मिला के जब साथियों 20 प्रतिशत होगा तो ये साथियों 80 प्रतिशत आपका हो जाएगा। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। इसको अगर कट करें तो एक बटा चार यहाँ पर आएगा। अब अगर बात करते हैं साथियों, देखिए चार चौक आपका सोलह हो जाएगा, प्लस आपका चार एक्स हो जाएगा, बराबर आपका साथियों छत्तीस हो जाएगी, छत्तीस की एक से गुणा हो जाएगी। अब अगर बात करें चार एक्स बराबर कितना आ जाएगा, सोलह, ठीक है, छत्तीस माइनस सोलह आ जाएगा, छत्तीस माइनस सोलह आ गया, और यहाँ पर चार एक्स बराबर कितना आ जाएगा, बीस आ जाएगा, और एक्स बराबर कितना आ जाएगा, चार पंजे आपका बीस आ जाएगा। तो कुल मिला के अगर बात करें साथियों कि एक्स बराबर आपका जो निकलता है वो पाँच लीटर निकलता है, और हमने एक्स की यहाँ पर माना भी यही था कि उसमें कितना रसायन ए और मिलाया जाए, तो मैं कहूँगा एक्स और मिलाया जाए, और एक्स की वैल्यू आ गई है पाँच, तो पाँच और मिलाया जाए ताकि नए यौगिक में रसायन बीस प्रतिशत हो जाए, तो आंसर आपका कुल मिला के ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है साथियों कि सबसे छोटी संख्या इसमें से कौन सी है। सबसे छोटी संख्या सात बटे तेरह है, या ग्यारह बटे तेरह है, या चौदह बटे तैंतीस है, या आठ बटे पंद्रह है, साथियों बताइए। चलिए देखिए अब हम सबसे पहले ये मालूम कर रहे हैं कि छोटी संख्या सात बटे तेरह है या ग्यारह बटे तेरह है। देखिए क्या, क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है। तेरह सत्ते कितना होता है, इक्यानवे होता है, ठीक है ना, तेरह सत्ते इक्यानवे होता है, और तेरह की ग्यारह से करोगे तो कितना आ जाएगा, इतना आ जाएगा, तीन आ जाएगा, चार आ जाएगा, एक आ जाएगा, यानी कि एक सौ तैंतालीस आ जाएगा। अब मुझे बताइए साथियों कि छोटी संख्या क्या है, ये है या ये है, तो मैं कहूँगा ये है। तो अब मैं कह सकता हूं कि छोटी संख्या ये वाली है, यानी कि ये बड़ी संख्या है, ये छोटी संख्या है। हमें छोटी संख्या ही तो पता करनी है, तो अब ये उत्तर नहीं हो सकता, ठीक है ना, बी वाला उत्तर नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि बी वाली, ठीक है, ये वाली संख्या बड़ी हो गई है। अब अगर साथियों बात करें, देखिए अब अगर यहाँ पर बात करते हैं कि अब ये वाली संख्या देखते हैं और ये वाली संख्या देखते हैं कि कौन सी संख्या छोटी है, तो सात बटे तेरह हो जाएगी और चौदह बटे साथियों कितनी हो जाएगी, तैंतीस हो जाएगी। अब अगर बात करते हैं साथियों, देखिए तैंतीस की गुणा सात से एक बार कराइए, तो तैंतीस की गुणा सात से करा लेते हैं साथियों, तो सात तीन आपका कितना हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा, सात तीन इक्कीस और बाईस तेईस हो जाएगा। तो कुल मिला के जब तैंतीस की गुणा साथियों सात से कराएंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, दो सौ इकतीस आ जाएगा। और तेरह की गुणा साथियों चौदह से कराएंगे तो कितना यहाँ पर आ जाएगा, चौदह कम चौदह अट्ठाईस बयालीस हो जाएगा आपका, और चौदह एकम चौदह हो जाएगा, दो आएगा, आठ आ जाएगा, एक आ जाएगा, यानी कि यहाँ पर साथियों एक सौ इक्यासी आ जाएगा, बयासी आ जाएगा। तो अब ये संख्या बड़ी है या ये, तो मैं कहूंगा ये वाली संख्या साथियों बड़ी है, ये संख्या छोटी है। तो अगर बात करें सात बटे तेरह भी उत्तर नहीं हो सकता। अब देखिए ए भी उत्तर नहीं हो सकता, बी भी उत्तर नहीं हो सकता। अब आप इतना ध्यान कर लो कि या तो ये होगा या तो ये होगा। अब एक बार ये भी देख लो कि चौदह बटे तैंतीस संख्या बड़ी है, ठीक है, या आठ बटे पंद्रह संख्या साथियों बड़ी है। अब पंद्रह की गुणा साथियों चौदह से एक बार करा लो तो यहाँ पर साथियों कितना आ जाएगा, पंद्रह चौसठ, पंद्रह आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, इतना आ जाएगा, ये आ जाएगा। यानी कि अगर पंद्रह की गुणा चौदह से कराई तो, तो दो सौ दस आया, और जब तैंतीस की गुणा साथियों आठ से कराएंगे, आठ तीन चौबीस हो जाएगा आपका, आठ तीन चौबीस पच्चीस और आपका छब्बीस हो जाएगा, और यहाँ पर साथियों दो सौ चौंसठ आ जाएगा। तो ये संख्या बड़ी है सबसे छोटी, यानी कि इन सभी में सबसे छोटी जो संख्या निकल रही है वो चौदह बटे तैंतीस निकल रही है, और यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। तो ये साथियों आपको पूरे पूरे सौ क्वेश्चन साथियों कैसे लगे यूपी पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम के लिए, जैसे भी लगे हो साथियों, अगर आप वाकई में साथियों कांस्टेबल के एग्जाम को क्रैक करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में एक पूरी प्लेलिस्ट का लिंक दिया है, एक एक करके सभी वीडियोस को वॉच कर लो, सभी वीडियोस के मैथ और रीजनिंग के कॉन्सेप्ट को देख लो, एग्जाम आपका बहुत आसानी से क्रैक हो जाएगा। तो इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, अगर आप शेयर करते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा, और इस वीडियो को लाइक करके साथियों तो अवश्य जाइएगा। तो मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।